हैलो दोस्तों, मैं राजीव सरफराज और आप देख रहे हैं sirf tech. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं GB whatsapp के बारे में। अगर आप भी GB whatsapp चलाते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बनी है। आपको ऐसी ऐसी मैं बातें आज इस वीडियो में बताने वाला हूं जिसको जानकर आप GB whatsapp चलाना बंद कर देंगे। आप खुद ही ऑटोमेटिक ये सोचकर ओरिजिनल जो प्ले स्टोर पर whatsapp मैसेंजर मिलता है उस पर ही अकाउंट बनाएंगे। ऐसा क्यों कह रहा हूँ मैं, आगे इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि GB whatsapp और एक FM whatsapp भी आता है, इनको चलाने से आपको कितना खतरा है, कितना आपको नुकसान हो सकता है और किस चीज़ को आपको नुकसान ये whatsapp जो है GB whatsapp और FM whatsapp ये आपको दे सकते हैं। एक एक चीज़ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि क्या GB whatsapp आपके लिए सेफ़ है या फिर अनसेफ है। तो दोस्तों वीडियो में बने रहें, वीडियो पूरा देखें और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलिए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको कुछ ऐसी बातें बताने वाला हूँ जो कि whatsapp के बारे में, जो प्ले स्टोर पर whatsapp मैसेंजर आता है उसके बारे में। तो दोस्तों whatsapp ने कुछ महीने से भारत में जो अकाउंट है whatsapp के ही, उनको बैन किया है। अब मैं आपको वो संख्या बता देता हूँ कि कितने whatsapp account ban हुए हैं इंडिया में। सबसे पहले मैं आपको नवंबर 2021 के बारे में बता देता हूँ कि कितने अकाउंट बैन हुए हैं whatsapp में। 17 लाख अकाउंट बैन हुए हैं नवंबर महीने में, यानी कि 2021 का जो नवंबर महीना था उसमें 17 लाख अकाउंट बैन हुए। उसके बाद दिसंबर का मैं आपको डाटा बताऊं तो इसमें आप 20 लाख अकाउंट जो थे वो बैन हुए। और उसके बाद 528 कंप्लेंट मिली थी कि इन्होंने कुछ ऐसी गलतियां कर रखी थी जिसकी वजह से अकाउंट बैन हुए। और, और अब मैं आपको 2022 के बारे में भी बता देता हूँ। लेकिन जो 2021 का डाटा था उसमें करीब करीब बीस लाख उनासी हज़ार के करीब अकाउंट बैन हुए थे। अब 2022 के बारे में बताऊं तो जनवरी में अट्ठारह लाख अट्ठावन हज़ार अकाउंट बैन हुए हैं। अब ये अकाउंट बैन क्यों हुए हैं इसको जानने के लिए आगे मैं आपको ये बताने वाला हूँ। तो दोस्तों अगर आप GB whatsapp चलाते हैं या FM whatsapp चलाते हैं तो whatsapp जो मैसेंजर है प्ले स्टोर पर जो देखने को मिलता है ये ओरिजिनल whatsapp है, और GB whatsapp जो है और FM whatsapp जो है ये उसका मोड वर्जन है, यानी कि इसमें कलाकारी किसी ने दिखा रखी है। जो ओरिजिनल whatsapp प्ले स्टोर पर देखने को मिलता है उसी में ही गड़बड़ करके ये GB whatsapp बना रखा है और FM whatsapp बना रखा है। इनमें आपको बहुत सी ऐसी चीज़ें देखने को मिलती है। अगर 250 बंदे का मैसेज सेंड करते हैं तो इसमें आपको GB whatsapp में 500 बंदों का मैसेज भेज सकते हैं। इस तरह कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें इसमें बढ़ा रखी है GB whatsapp में और FM whatsapp में।
कुछ चीज़ें ऐसी है, अगर किसी का हमारे पास मैसेज आया है और हमने उसको सीन भी कर लिया, लेकिन जो जिसने हमें मैसेज भेजा है उसको ये भी नहीं पता लगेगा कि हमने सीन किया है या नहीं किया। तो GB WhatsApp और एफ एम व्हाट्सएप में ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं, अगर हम स्टेटस हुआ तो स्टेटस हम देख भी लेंगे, सामने वाले बंदे को पता भी नहीं लगेगा कि स्टेटस हमने देखा है या नहीं देखा है। कुछ इस तरह मोड वर्जन जो है वो GB WhatsApp का बना रखा है, यानी कि जो ओरिजिनल व्हाट्सएप मैसेंजर है उसी का ये मोडेड वर्जन होता है। अब जो ओरिजिनल व्हाट्सएप है वो अकाउंट बैन कर देता है अगर आप GB WhatsApp में अकाउंट बनाते हैं या फिर एफ एम व्हाट्सएप में। वो क्यों? क्योंकि उसको ऐसी चीज़ें जो इलीगल काम कर रहे हैं आप, यानी कि जो हम लीगल काम करेंगे उसमें आपको बेनिफिट है, इलीगल काम करेंगे उसमें आपको खुद ऑटोमेटिक आपका अकाउंट बंद हो जाएगा, यानी कि व्हाट्सएप मैसेंजर आपका अकाउंट बंद कर देता है। ये तो एक बड़ी गलती आप करते हैं GB WhatsApp में अकाउंट बना के। दूसरी बड़ी गलती, दूसरी बड़ी गलती यह है आपका अकाउंट भी जो है बैंक अकाउंट, whatsapp account नहीं, बैंक अकाउंट भी आपका खाली हो सकता है अगर आप GB WhatsApp या एफ एम व्हाट्सएप यूज करते हैं तो। आप अगर इस पर भरोसा कर रहे हैं, बिलीव कर रहे हैं, यकीन कर रहे हैं एफ एम व्हाट्सएप पे या GB WhatsApp पे, तो आप ये बिल्कुल गलती कर रहे हैं। आपका अकाउंट जो है बैंक अकाउंट वो खाली हो जाएगा, क्योंकि इसमें ऐसे मैलवेयर अटैक आपके हो सकते हैं, क्योंकि जिसने इसको बनाया है उसने व्हाट्सएप को भी धोखा दिया है, और जब वो व्हाट्सएप को धोखा दे सकता है तो वो आपको भी धोखा दे सकता है। इस चीज़ को आपको समझना चाहिए। तो दोस्तों मेरा मतलब यही था कि अगर आप GB WhatsApp चलाते हैं तो आप GB WhatsApp को बिल्कुल भी ना चलाएं। आप ओरिजिनल जो व्हाट्सएप मैसेंजर है उसको ही प्ले स्टोर से इंस्टॉल करें, ना कि अदर जो ऐप आ रहे हैं उसी का मोड वर्जन, उनको आप बिल्कुल भी यूज ना करें। एफ एम व्हाट्सएप हुआ या GB WhatsApp हुआ, इनको चलाने से आपको बहुत सारे नुकसान हो सकते हैं। तो दोस्तों मेरा मतलब यही था कि आप अगर ये चीज़ चलाते हैं तो आप इसको चलाना बिल्कुल बंद कर दें। तो दोस्तों आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और बेल आइकन दबा दीजिए, क्योंकि मैं ऐसी टेक से रिलेटेड वीडियो लेकर आता रहता हूँ और मोबाइल की रिव्यूज़ भी करता रहता हूँ कि अच्छी बुरी बातें वो आपके सामने रख देता हूँ। तो मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।